गैसे हैं दोस्तों आप सब मैं हूँ आपका दोस्त विरे अमिश्रा rate दोस्तों हैं, इस वीडियो में हम लोग disc performance parameter के बारे में बात करेंगे, factors effecting disc performance भी हम लोग देखेंगे, और एक question भी solve करेंगे, और उसके अगले video से इसके उपर हम लोग बहुत सारे धेर सारे question आते हैं, तो अपन उसको भी लगाएंगे, seek time बताऊंगा भी आपको यहाँ पे rotational latency बताऊंगा और data transfer time जिसको हम लोग बोलते data transfer rate यह हम लोग जानेंगे किस तरीके से calculate करना, इसका basic idea यहाँ पे हम लोग ले रहें और फिर अगले वीडियो से अपन question में आ जाएंगे, ठीक है, तो चलिए start करते हैं, जो हमारा disk performance parameter है, यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, एक बार read मारते है, time taken by the disk to complete one input या output request is called disk service time या फिर disk का access time, तो disk के access का time ही क्या है, हम लोग का disk का performance parameter ह बया कितनी जल्दी हम लोग किसी disk को access कर लेते हैं, बया जितना कम उसका disk access time होगा, उतना ही जबरदस उसका performance होगा, ठीक है, यही चीज तो अपने हो पता है, यह चीज तो अपन समझ रहें, जो main important चीज है वो यह है, factors affecting disk performance, तो जो पहला factor है, वो क्या है हम लोग का seek time है, seek time क्या होता है, देखिए, इसका हम लोग concept जानते हैं, यह मेरा एक plate है, ठीक है, यह मेरा एक plate है, plate के उपर का एक surface, plate के नीचे का एक surface, अपने हो पता है, यह मेरा जितने surface होते है, उतने read right head होते है, ठीक है, और यह कहा है, read right head है, तो देखिए, यह जो read, और यह जो मैं यहा ट्रेक तो होता, होता यह है, कि जो head Sc2017 में अंदर और बाहर जाता है, देखेो, यह अंदर से बाहर गया, यह इस तरीका से अंदर जाएगा, इस track को reading किया, फिर यह अंदर गया, दूसरे track को read किया, तीसरे track को reading और writing होती है, तो एक track से, दूसरे track में जो हम लोग पहुंचते है, एक track से दूसरे track में जाने में जितना समय लगता है, उसी को क्या बोला जाता है, seek time बोला जाता है, आपको idea whine, देखो, इसमें क्या होता है? यह उस मेरा read-right head है, अगर इसको उपर से हम लोग read-right head है, अगर एक track से दूसरे track में जब मैं गया इसको हम लोग क्या बोलेंगे सीख टाइम बोलेंगे अब बया में को तो डेटा यह आला रीड करना है यहाँ पे तो नहीं करना है तो यह अपन जानते हैं कि यह स्पिंडल के कारेंड इस तरीके से गोल गोल घूमते हैं तो यह जो है read right rate के अंदर आएगा जहां से reading और writing हो पाएगा तो रोटेट करकि जब यहां तके पहुंचेगा ना उस time को बोला जाता है rotational latency आपको idea से हमें rotational time नहीं बोल रहा हूं rotation time का मतलब यह पूरा चक्कर एक पूरा चक्कर लगने में जितना time लगता है वो होता है rotational latency का मतलब यह जो data में को read करना है या फिर यह जो sector में को read करना है यह जो sector मेरा जब head के नीचे आएगा उस time को बोलते हैं हम लोग rotational latency और seek time आप समझ गए होगे एक track से दूसरे track में जाने में जितना समय लगता है उसको क्या बोलते हैं seek time बोलते हैं ठीक है बहुत बढ़िया तो यह आप वही चीज़ लिखा हूँ ठीक है, it will always be pointing to any particular track on the surface, ठीक है, ये भी चीज़ अपन समझ रहे हैं, read right head can be moved in forward and backward direction, read right head जो होता है, वो सिर्फ और से forward और backward direction में move कर सकता है, ठीक है, ये एक track से दूसरे track में forward और backward, ठीक है, और ये जो इसके goal घूमने के कारण अपन data read कर पाते हैं, जो भी sector अपने को read करना ह आप समझ रहोगे, ठीक है, disk only rotate in one direction, तो disk जो है मनों का एक ही direction में rotate होगा, या तो clock wise, या तो anti clock wise, ठीक है, seek time specify, seek time अब कैसे निकाला जाए, तो seek time के अंदर भी भाई है, तीन time अपन इसको further categorize कर सकते हैं, एक है full stroke, एक है average और एक है मनों का track to track delay, इसका मतलब क्या, इसका मत लब क्या होता है, inner most track से, outer most track में जाने तक कर जितना भी time होता है, उसी को क्या बोला जाता है, full stroke बोला जाता है, तो यहाँ पे लिखा हुआ है, time taken by the read right head to move across the entire width of the disc, अब भाया मैं inner most track से, जब outer most track में पहुंच जाऊंगा, तो उसी को हम क्या बोलेंगे, कि मैं पूरी की प बोलेंगे, full stroke time बोलेंगे, बहुत बढ़िया, अब देखते हैं average seek time, तो average seek time क्या हो गया, किसी भी एक random track से, दूसरे track में जो जाने में time लग जाता है, उसको अपन average seek time बोलेंगे, तो यह किस तरीके से निकाला जाए, आपको वहाँ पे full stroke time provide कर देगा, one upon three कर देना, full stroke time का आपको मिल जाएगा average seek time, इसको derive करने की जरूरती है, आप अपने दिमाग में इसको बैठा के रखना, चीग है, बहुत बढ़िया, उसके बाद फिर track to track delay क्या होता है, बहुत बढ़िया, इसके लिए आपको यहाँ पे देदेगा track to track delay, अगर मान लेते हैं, T है, और अगर मैं मान लिया कि यहाँ पे n number of अपने tracks है, तो मैं इस तरीके से लिख सकता हूँ, 0 plus 1 plus 1 up to n minus 1 तक के में जा रहा हूँ, इसको अपन क्या लिख सकता है, n into n minus 1 upon 2, ठीक है, और divided by यह अपन क्योंगी average ले रहे हैं, तो जितने भी number of track है, मैं n number of track यहाँ पे ले लिया, तो यह 1 by 2 को multiply कर देना, track to track delay से आपका average seek time आ जाएगा, आप idea समझ रहोगे, ठीक है, आगे बढ़ते हैं हम लोग, आगे बढ़ते हैं हम देखते हैं, rotational latency, तो जो अभी मैं आपको बताया, पहले अपन एक track से दूसरे track में पहुँचे, अब ज़रूरी तो नहीं है कि यही वाला ज latency और rotation time में फर्क है, एक पूरे complete rotation का जो time होता है, वो होता है, rotation time, ठीक है बहुत बढ़िया, अब देखो question में आपको इस तरीके से देगा, question में आपको इस तरीके से लिखा होगा, small r, number of rpm देगा, कुछ ऐसा कुछ लिखा होगा, तो rpm का मतलब आपको पता होगा, physics में आप पढ़े होंगे कहीं, r rotation per minute, अगर मैं इसको convert करूँ तो r rotation per second हो जाएगा, ठीक है, बहुत बढ़िया, अब इसका मतलब क्या, r rotation हो रहा है मेरा 60 second में, तो भाईया, एक rotation करने हमें को कितना time लगेगा, 60 by r second लगेगा, 60 by r second, ठीक है, तो यही यार रखना है कि एक rotation का time कितना by r second होता है, यह काफी काम आएगा, ठीक है, बहुत बढ़िया, इसको दिमाग में रखना, आगे बढ़ते हम लोग, it depends on the rotation speed of the spindle, तो भाईया, spindle जो है, जितनी speed से rotate करेगा, उतना कम अपने को rotational latency लगेगा, आप idea समझे होगे, average rotation latency कैसे निकाला जाए, तो भाईया, one rotation का time क 60 by r होता है, तो इसको divide कर दो 2 के साथ, तो यह आपको मिल जाएगा, average rotational latency, जो भी अभी मैं आपको formula बता रहा हूँ, इसको derive बगरा करने जरूरत नहीं है, सीधा अपने दिमाग में रखो, question जरूर बन जाएंगे, तो अपने हो क्या मिल जाएगा, average rotational latency मिल जाएगा, ठीक है समझ गए, बहुत बढ़िया, आगे बढ़ते हैं हम लोग, अगला देखते हैं, data transfer time, तो data transfer time क्या होगा, जितना भी अपन read write operation perform कर रहे हैं, उसमें जो time लग जाएगा अपना, उसी को अपन क्या बोलेंगे, data transfer time बोलेंगे, इसको और detail में थोर समझते हैं, देखो, अपन य size आपको दे देगा, x byte, मतलब आपको x byte of data यहाँ पे read मानना है, ठीक है, देखो, track का size क्या है, y byte है, ठीक है, track का size कितना है, y byte है, और एक बार track को read या फिर write करने में, कितना time लगता है, one rotation time लगता है, तो भाईया, y byte को आपको read करने में, one rotation time अभी आपको बताया था, 60 by r होता है, तो इसका मतलब, मैं आपको क्या लिख सकता हूँ, एक byte read करने में, कितना लगेगा, 60 upon r by y होगा, y नीचे चला जाएगा, तो x byte of data को में को यहाँ पे read करने में, या फिर write करने में, कितना time लगेगा, इतना time लगेगा, तो यही तो है मेरा data transfer time, ठीक है, यही तो है controller overhead, तो भाईया, time taken by the disk to manage the disk, तो disk अपने आपको manage करता है, कि कहां हमनों का data जा रहा है, और किस page को load करना है, जो भी है, अपना extra overhead data, वो है यह, question में दिया है, तो इसको add कर देना, नहीं दिया है, तो zero मान लेना, छीक है, q delay होता है, time spent waiting for the disk to be free, तो भाईया, एक बार disk हमनो the track of the disk है, same storage capacity by default, तो सारे के सारे जो track है, उनका storage capacity क्या होगा, same होगा, यह अपन को मान के चलना है, और disk को access करने का time किता हो जाएगा, भाईया, अभी अपन पढ़े seek time, अभी अपन पढ़े rotational latency, और data transfer time, अगर data transfer हो रहा होगा, तो लेना, मतलब read है, write operation हो रहा होगा, sector में, तब ही लेना, नहीं तो नहीं लेना, ठीक है, अभी question करेंगे, तो idea और clear होगा, controller delay, ठीक है, plus controller delay अगर दिया है, तो वो plus Q delay, आपको idea 7 में है, ठीक है, आगे बढ़ते हैं, जल्दी से question देख लेते हैं, बहुत simple है, पिछला ही वाला question है, पिछले वीडियो में है, जो अपन question ले रहे थे, देखो, यहाँ पर एक disc pack देके रखा है, 16 surface देके रखा है, 128 track है, per surface, 256 sector है, per track, और 512 byte of data है, per sector, ठीक है, और उसके तफिर, if the disc is rotating at इतना rpm, ठीक है, rrpm, वही, what is the data transfer rate, तो data transfer rate कैसे निकाला जा सकता है, बहुत simple, जो भी आपका track का size होगा, divided by जो भी आपका rotation time होगा, यही तो होता था, जो मैं आपको बता रहा था, तो data transfer rate कैसे निकालोगे, track का size निकालो, divided by rotation time, rotation time निकालने में कोई दिक्कत नहीं है, 60 upon R कर देंगे, 60 upon जो भी चीज लिखा है, यह rotation time आजाएगा, अब बस अपने को track का size चीए, तो track का size भी पिछली बार निकालना ठीक है, तो track size मिलगा, इसको अपने इस तरीके से convert कर लिए, बस दोनों को divide कर दिये, answer आपके सामने है, ठीक है, आपको समझ में है, आगे बढ़ते हैं, एक और question जल्दी से यहाँ पे देख लेते हैं, if disk has rotation speed आपको देखे रखा है, RRPM, RRPM देखे रखा है, इसका मतलब rotational delay आपको पता चल दाएगा, ठीक है, average rotation यहाँ पे, क्योंकि average access time पुछा है, तो अपने हो क्या करना होगा, average rotation delay लेना होगा, देखो यह जो अपन फर्मला यहाँ पे लिखे न, यह जो फर्मला है, यह disk access time, अगर अपने को average access time पूछ देगा, तो average seek time ले लेना, average rotational ले लेना average लेना, इसको भी average लेना, सब कुछ average लेना, ठीक है, बहुत बढ़िया, अब देखो, average rotation delay कैसे निकालते हैं, 30 upon R होता है, यही फर्मला अपन देखे थे, यह फिर ऐसे लिख सकते हो, तो यह अपने को देखे रखा है, यह अपन average rotational delay निकाल लेना, अब यहाँ पे seek time अपने transfer time तभी लेना, जब आपको इस तरीके से दीगा हो, number of sector read या फिर write हो रहा हो, इस तरीके से जब दिया होगा, तभी आपको लेना है, नहीं तो नहीं लेना है, आगे हम लोग अगले वीडियो में और question practice करेंगे, अपना understanding towards the other topic और ज्यादा बहतर होगा, जब हम लोग number of question ब झाल